Welcome to next exam. आज है 23 सितंबर 2022 और 23 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व राइनो दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 22 सितंबर को विश्व राइनो दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। राइनो, इसे हिंदी में गेंडा बोलते हैं। अच्छा, विश्व गेंडा दिवस ये 22 सितंबर को मनाया गया है। तो गेंडों के अवैध शिकार पर अंकुश लगाने के लिए और लुप्त प्राय प्रजाति को बचाने के लिए हर साल 22 सितंबर को विश्व राइनो दिवस मनाया जाता है। अच्छा, गेंडों से रिलेटेड मैं आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूँ। पूरे दुनिया में गेंडों की 5 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से एक प्रजाति होती है एक सींग वाला गेंडा। पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा एक सींग वाले गेंडे भारत में पाए जाते हैं। अब भारत में पाए जाते हैं तो भारत में किस राज्य में सबसे ज्यादा एक सींग वाले गेंडे पाए जाते हैं? तो असम और पश्चिम बंगाल, यही दो राज्य हैं जहां पर सबसे ज्यादा एक सींग वाले गेंडे पाए जाते हैं। और एक सींग वाले गेंडे के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, उसका नाम मैं आपको कई बार बता चुका हूं, Kaziranga national park. Kaziranga national park एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और काजीरंगा नेशनल पार्क से भी क्वेश्चन बनता है। इंडिया का इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। कौन सा है? Kaziranga national park. इस तरह आपको क्वेश्चन को लिंक कर करके याद करना है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया। 3 सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर डे और अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को ब्राजील स्वतंत्रता दिवस, नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस ये मनाया गया। 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। 8 सितंबर को ही विश्व फिजियोथेरेपी दिवस मनाया गया। अच्छा, 8 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस भी मनाया गया। 9 सितंबर को हिमालय दिवस मनाया गया। 9 सितंबर को ही वर्ल्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल डे भी मनाया गया। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। 11 सितंबर को पैट्रियट डे और विनोबा भावे की जयंती मनाई गई। अच्छा, 11 सितंबर को ही राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया।
14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस और इंजीनियर्स डे मनाया गया। अच्छा 15 सितंबर को ही विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस भी मनाया गया। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया। 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस मनाया गया। 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया गया। 18 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस मनाया गया। अच्छा 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया गया। तो सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहली फ्लोटिंग फोटो प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो भारत की पहली फ्लोटिंग फोटो प्रदर्शनी का उद्घाटन अभी इम्फाल में किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। मणिपुर के इम्फाल में तीन दिवसीय फ्लोटिंग फोटो प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया। अच्छा, इसका उद्घाटन लोकटक झील पर किया गया है। कहां पे? मणिपुर में है लोकटक झील, यहीं पे भारत की पहली फ्लोटिंग फोटो प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया। अब बात मणिपुर की है तो यह है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर के गवर्नर कौन है? ला गणेशन। अभी इम्फाल में आम लोगों की शिकायतों के लिए सीएम द हैसी पोर्टल का शुभारंभ हुआ। खोंगजोम दिवस 23 अप्रैल को मणिपुर में मनाया गया। पूर्वोत्तर का सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज, जिसकी ऊंचाई 165 फीट है, मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में फहराया गया। मणिपुर के मुख्यमंत्री ने catch the rain campaign launch किया और लाई हरोबा त्योहार मणिपुर में मनाया जाता है। संगई महोत्सव भी मणिपुर में मनाया जाता है। अच्छा, अभी मैंने आपको बताया है लोकटक झील, ये भी याद रखना, लोकटक झील मणिपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना किस राज्य की पुलिस के कमांडो भर्तियों को प्रशिक्षित करेगी? तो भारतीय सेना असम में जो पुलिस में जो कमांडो की भर्तियां हुई हैं उनको प्रशिक्षित करेगी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अभी असम सरकार विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की है।
पवन कुमार बोरठाकुर असम के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं। मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया है। दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 ओरंग नेशनल पार्क को मिला है। अच्छा, असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई। ये असम के टोटल सात नेशनल पार्क हैं और पूरे देश में नेशनल पार्क के मामले में असम तीसरे नंबर पे है। कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई। ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जिसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में मैंने आपको बताया। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और एक सींग वाले गेंडे भारत में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? असम और पश्चिम बंगाल में। अच्छा, असम के लोक नृत्य आप याद रखना, बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर। अभी असम के मुख्यमंत्री ने मूल बुनकरों के कल्याण के लिए स्वर्णबीर नारी योजना शुरू की है। चार दिवसीय अंबुबाची मेला अभी असम में शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल बल्लेबाजी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा? तो पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं मोहम्मद रिजवान। ये अभी आईसीसी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल बल्लेबाजी रैंकिंग में टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान फर्स्ट पे हैं, साउथ अफ्रीका के एडम मार्करम सेकंड नंबर पे हैं और इंडिया के सूर्य कुमार यादव ये थर्ड नंबर पे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व कहां अधिसूचित किया गया? तो अभी तमिलनाडु में भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व अधिसूचित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। तमिलनाडु के तट से दूर पाक की खाड़ी क्षेत्र में लुप्त प्राय प्रजातियों के संरक्षण के लिए ये डुगोंग संरक्षण रिजर्व अधिसूचित किया गया है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु सरकार ने नंजरायन टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है। तमिलनाडु को अगस्त मलाई में अगला पांचवा हाथी रिजर्व मिला है। तमिलनाडु सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की है। तमिलनाडु ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की है। स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में तमिलनाडु टॉप पर रहा है और तमिलनाडु सरकार ने आईटीआई के अपग्रेड के लिए टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ समझौता किया। अच्छा, पूरे देश में मछली के उत्पादन में तमिलनाडु टॉप पर है। अच्छा, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भी तमिलनाडु टॉप पर है। मैंने आपको कई बार याद दिलाया है, मछली के उत्पादन में तमिलनाडु टॉप पर है, फलों के उत्पादन में आंध्र प्रदेश टॉप पर है, सब्जियों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश टॉप पर है और चीनी के उत्पादन में महाराष्ट्र टॉप पर है, ये आपको याद रखना है। अच्छा, तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। तमिलनाडु ने तमिल थाई बजथू को अपना राजकीय गीत घोषित किया है। तमिलनाडु में चिरथई महोत्सव मनाया जाता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है और जल्लीकट्टू का आयोजन भी तमिलनाडु में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वालेरी पोलाकोव का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वालेरी पोलाकोव ये एक अंतरिक्ष यात्री थे और अभी इनका 80 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे वालेरी पोलाकोव। ये अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक अकेले रहने वाले अंतरिक्ष यात्री थे। ये अंतरिक्ष में चार सौ सैंतीस दिन तक रहकर इन्होंने रिकॉर्ड बनाया था और अभी 80 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी पुलिस की आकस्मिक छुट्टियों को बढ़ाया है? तो अभी महाराष्ट्र सरकार ने अपनी पुलिस की आकस्मिक छुट्टियों को बढ़ाया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अभी तक महाराष्ट्र में पुलिस को एक साल में 12 आकस्मिक छुट्टियां मिलती थीं, जिसे बढ़ाकर अब 20 कर दिया गया है। अब महाराष्ट्र, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अच्छा, महाराष्ट्र सरकार नीति आयोग की तर्ज पर एक संस्था की स्थापना करेगी। संपत्ति पूंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना है। ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा भी था। वीडियो के लास्ट में मैं डेली एक क्वेश्चन पूछता हूं और मैं आपको बार-बार बोलता हूं, जो क्वेश्चन मैं पूछता हूं उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखा करो। ये हैबिट आप अपने अंदर डेवलप कर लो। कई बार हमें क्या लगता है, अच्छा हमें आंसर पता है, इतना काफी है, लेकिन आप क्वेश्चन का आंसर लिखने की हैबिट डालो। जब आप आंसर लिखोगे तो उससे रिलेटेड और चीजें आपको याद आएंगी। मैं आपको हमेशा बोलता हूं, आपके माइंड में एक चेन बननी चाहिए। एक चीज आपको याद आए, उससे रिलेटेड दूसरी याद आए, फिर उससे रिलेटेड तीसरी याद आए। इस तरह से माइंड में एक चेन बननी चाहिए। तो जब भी मैं कोई क्वेश्चन आपसे पूछूं उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखा करो और कोशिश करो कि जितना डिटेल में आप आंसर लिख पाओ उतना लिखो। इससे आपको बहुत आसानी से चीजें याद होंगी और बहुत लंबे समय तक याद रहेंगी। अच्छा, मारबत उत्सव अभी नागपुर में मनाया गया। देश की पहली electric double decker AC bus Mumbai में शुरू हुई है। महाराष्ट्र सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की है। भारत ने नागपुर में सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है।
भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है, ये तो मैंने अभी आपको इस वीडियो में बताया है। और महाराष्ट्र की कैबिनेट ने जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने बैंक ऑफ बड़ौदा और किस बैंक के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हमारे रक्षा मंत्रालय ने बैंक ऑफ बड़ौदा और एचडीएफसी बैंक के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। रक्षा मंत्रालय ने देश भर में 17 लाख रक्षा पेंशन भोगियों को कवर करने के उद्देश्य से बैंक ऑफ बड़ौदा और एचडीएफसी बैंक के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। अच्छा, एचडीएफसी बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? शशिधर जगदीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्लास्टिक प्रदूषण को खत्म करने के लिए एनसीसी ने किसके साथ समझौता किया है? तो अभी प्लास्टिक प्रदूषण को खत्म करने के लिए एनसीसी ने यूएनईपी के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इसकी स्थापना कब हुई? 1972 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नैरोबी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे हेड कौन है? इगर एंडरसन। कौन है? Inger Andersen. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नॉर्थ चैनल को तैरकर पार करने वाले सबसे उम्र दराज भारतीय कौन बने हैं? तो एल्विस अली, ये नॉर्थ चैनल को तैरकर पार करने वाले सबसे उम्र दराज भारतीय बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं असम के तैराक एल्विस अली हजारिका और ये नॉर्थ चैनल को तैरकर पार करने वाले सबसे उम्र दराज भारतीय बने हैं। नॉर्थ ईस्ट उत्तरी आयरलैंड और दक्षिण पश्चिमी स्कॉटलैंड के बीच एक जल डमरू मंडल है जिसे नॉर्थ चैनल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अडानी पोर्ट्स को किस राज्य में पच्चीस हजार करोड़ रुपए का ताजपुर पोर्ट प्रोजेक्ट मिला है? तो अभी अडानी पोर्ट्स को पश्चिम बंगाल में पच्चीस हजार करोड़ रुपए का ताजपुर पोर्ट प्रोजेक्ट मिला है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब पश्चिम बंगाल, तो ये है मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता। और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी के किनारे स्थित है। पश्चिम बंगाल के चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? ला गणेशन। अभी भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन कोलकाता में किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो की मेजबानी कोलकाता करेगा। एशिया का सबसे पुराना football tournament Durand cup Kolkata में अभी हुआ है। और पश्चिम बंगाल ने विश्वविद्यालयों के कुलपति के रूप में मुख्यमंत्री को नियुक्त करने का निर्णय लिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एडीबी ने 2022-23 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो एडीबी ने 2022-23 में भारत की जीडीपी विकास दर 7 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एडीबी ने पहले 7.2 परसेंट रहने का अनुमान लगाया था, जिसे अब घटाकर 7 परसेंट कर दिया है। अब एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1966 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंडयोंग में। ये कहाँ पे है? मुंडयोंग, ये फिलीपींस में है। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मत्सात्सुगु अस्कवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने पीएम केयर्स फंड का नया ट्रस्टी कैसे नियुक्त किया है? तो अभी सरकार ने रतन टाटा को पीएम केयर्स फंड का नया ट्रस्टी अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। वैसे पीएम केयर्स फंड के ट्रस्टी कौन-कौन है? गृह मंत्री, वित्त मंत्री और रक्षा मंत्री, ये पीएम केयर्स फंड के ट्रस्टी हैं। अब तीन लोगों को और सरकार ने पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी अपॉइंट किया है, जिसमें से एक है रतन टाटा, दूसरे हैं सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश के टी थॉमस और पूर्व डिप्टी लोकसभा स्पीकर करिया मुंडा। तो इन तीन लोगों को और पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी बनाया गया है। अच्छा, पीएम केयर्स फंड, इसकी स्थापना कब हुई? 27 मार्च 2020 को। कब? 27 मार्च 2020 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने हाइब्रिड मोटर का सफल परीक्षण कहाँ किया है? तो अभी इसरो ने हाइब्रिड मोटर का सफल परीक्षण तमिलनाडु में किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। तमिलनाडु में महेंद्रगिरी में इसरो ने अपने हाइब्रिड मोटर का सफल परीक्षण किया है। अब इसरो, तो इसरो की स्थापना कब हुई? 1969 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? एस सोमनाथ। कौन है? एस सोमनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल के लिए किस देश ने संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता है? तो अभी उच्च रक्तचाप यानी कि हाई बीपी नियंत्रण पहल के लिए अपने देश भारत ने संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में फास्ट ट्रैक न्यायालयों में लंबित मुकदमों में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो फास्ट ट्रैक कोर्ट में पेंडिंग केसेस के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपनी राजधानी का नाम बदल दिया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.